अगर आपका pen drive corrupt हो गया या खराब हो गया है या system में read नहीं कर रहा है then इसको ठीक करने की एक ninja technique बताता हूं लेकिन हाँ pen drive तो आपकी सही हो जाएगी लेकिन data recover नहीं हो पाएगी तो सबसे पहले हम pen drive को system में लगा देंगे तो सबसे पहले हम जाएंगे start पे open करेंगे cmd और administrator mode पे इसको run कराएंगे इसके बाद हम सबसे पहले disk part command run कराएंगे then list disk command run कराएंगे अब यहाँ पे देखिए हमारे disk आ गया है disk 1 पे हमारा pen drive है तो हम यहाँ पे one select कर लेंगे then इसके बाद clean command run कराएंगे then create partition primary लिखेंगे then इसके बाद select करेंगे format को और यह हमारा pen drive format हो गया अब इसके बाद यह देखिए अब हमारा pen drive show करने लगा अगर वीडियो अच्छा लगाओ तो चैनल को सब्सक्राइब करतीजियो वीडियो को like comment and share करना मत भूलिएगा